वैसे जो sol वाले बच्चे हैं ना, आ, उनका तो एग्जाम बहुत लेट में है, sol वाले ऑनर्स वालों का, प्रोग्राम वालों का भी है और रेगुलर वालों का भी है, है ना। <clears throat> आते हैं आगे। अब हम क्या कवर करेंगे सर? अब हम पूरे थ्योरी को कवर करते हैं। जो जो इंपॉर्टेंट थ्योरी होगा मैं बताता जाऊंगा, आप मार्क कर लीजिएगा और उसको रीड जरूर करिएगा। और जो चीजें इंपॉर्टेंट नहीं होंगी उसको भी मैं बताता जाऊंगा, जस्ट एक बार रीड करिएगा उसको, ठीक है। तो सबसे पहले देखा जाए तो यहाँ पे कहा गया कि भैया define the accounting, explain the function of accounting. तो जो एक क्वेश्चंस बनता है ना, मैं यहाँ लिख देता हूँ, कुछ क्वेश्चंस अगर मान लेते हैं टेन ईयर में मिस भी रह गया हो तो भी मैं लिख दूंगा। एक क्वेश्चन बनता है हमारा, क्या बनता है sir? Meaning of account, meaning of and advantage and limitation. एक क्वेश्चन ये बन गया, बस इसको रीड करना है। मीनिंग ऑफ अकाउंट के अंदर मैंने समझाया हुआ है पहले थ्योरी में कि accounting is the art of recording, classifying, summarising in the significant manner transaction and event, जो डेफिनेशन है वो कर सकते हैं। यहाँ पे मीनिंग ऑफ अकाउंटिंग बता दिया गया, अलग-अलग डेफिनेशन है, आपको जो मैंने डेफिनेशन बताया है आप वो भी याद कर सकते हो, इनफैक्ट ये भी याद कर सकते हो। ये जो क्वेश्चंस लिखा है टोटली इलेवेंथ क्लास का है, तो फिर भी मैं समझाता जाऊंगा कि क्या-क्या होता है। <clears throat> आइए चलिए आगे। पहला क्वेश्चन है फंक्शन ऑफ अकाउंटिंग, क्या-क्या फंक्शन है? कीप सिस्टमेटिक रिकॉर्ड, अकाउंट के क्या-क्या काम है। तो एक तो हमारे रिकॉर्ड्स को रखता है ना, जैसे अकाउंट्स क्या करता है, हमारे रिकॉर्ड्स को सिस्टमेटिक रखता है, और क्या करता है, प्रॉफिट एंड लॉस को कैलकुलेट करता है, और क्या करता है, हमारे true and fair view present करता है, यानी प्रिवेंट एरर एंड फ्रॉड को करता है। तो सबसे पहला क्या है, कीप सिस्टमेटिक रिकॉर्ड, यानी फाइल वगैरह जितनी भी होती है हमारी, तो उसको एक अच्छे तरीके से रिकॉर्ड तभी कर सकते हो ना जब आपने अकाउंटिंग की हो। तो पहला पॉइंट ये है। कैलकुलेट प्रॉफिट, जब अकाउंटिंग करोगे तभी प्रॉफिट जान पाओगे, अगर आप अकाउंटिंग नहीं करोगे, यानी अकाउंटिंग का मतलब क्या है कि आपने जब लिखा और प्रॉफिट एंड लॉस निकालने की कोशिश की, दैट इज कॉल्ड अकाउंटिंग। तो विदाउट अकाउंटिंग के तो आप बिल्कुल भी नहीं निकाल सकते, है ना। असर्टेन्स फाइनेंशियल पोजीशन, अब सर फाइनेंशियल पोजीशन क्या होता है मैं आपको समझाता जाऊंगा। जैसे कि मान लो 2020 में, 2020 के अंदर और मेरा दस हजार रुपये का प्रॉफिट है, ठीक है, और इसके बाद 2021 में मेरा प्रॉफिट पंद्रह हजार रुपये है। ये मैं प्रॉफिट की बात कर रहा हूँ। तो आपसे सिंपल सा एक क्वेश्चन पूछता हूँ, बताइए मेरा फाइनेंशियल पोजीशन जो है वो अच्छा हुआ या बेकार हुआ, यानी फाइनेंशियल पोजीशन, मेरे बिजनेस का पोजीशन बेटर हुआ या बेकार। तो आप कहोगे सर प्रॉफिट तो बढ़ गया, तो इसका मतलब तो बेटर ही हुआ। तो आपने प्रॉफिट निकाला, प्रॉफिट कैसे निकाला, अकाउंटेंट के थ्रू, अकाउंटिंग के थ्रू। तो वही कहना है कि आप अपना फाइनेंशियल पोजीशन भी बता सकते हो। कहता है position statement, balance sheet prepare किया जाता है लास्ट डेट पे, ये सारी अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन यूजर को बताते हैं। यूजर मतलब अगर कोई भी आपके balance sheet, profit and loss के बारे में जानना चाहता है, उसे कौन से बोलते हैं, यूजर बोलते हैं। चलिए यूजर को भी समझ लेते हैं, यूजर कौन-कौन से होते हैं हमारे। अगर मैं बात कर रहा हूं सर अकाउंटिंग यूजर की, एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से नॉट मच मोर इंपॉर्टेंट, लेकिन थ्योरी है तो मैं बता रहा हूं। दो यूजर होते हैं, इंटरनल और एक होता है एक्सटर्नल। अब सर इंटरनल और एक्सटर्नल कौन से यूजर होते हैं? लेट्स सपोज कि आपका एक बिजनेस है, तो बिजनेस के जितने अंदर वाले पर्सन हैं और ये आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट बैलेंस शीट देखना चाहते हैं, तो ये माने जाते हैं आपके इंटरनल। और जो बाहर वाले व्यक्ति हैं ये आपके बिजनेस के फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखने चाहते हैं, ये हो गया एक्सटर्नल। सर एग्जाम्पल, बाहर वाले में एक्सटर्नल में डेटर हो सकता है क्योंकि बाहर का ही होता है, क्रेडिटर हो सकता है। अंदर वाले इंटरनल में कौन हो जाएगा, मैनेजमेंट हो जाएगा। तो इनको भी हम क्या दिखाएंगे, अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट। फाइनेंशियल स्टेटमेंट जब भी वर्ड आता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट, तो इसमें प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट दोनों इंक्लूडेड होता है, ध्यान रखिएगा। तो ये दोनों चीजें ये जानना चाहते हैं, तो अगर ये दोनों चीजें जानना चाहते हैं तो अगेन आपको अकाउंटिंग करना पड़ेगा। हम अगर देखें तो हम क्या पढ़ रहे हैं सर, हम पढ़ रहे हैं <clears throat> फंक्शन ऑफ अकाउंटिंग। तो सबसे पहले सिस्टमेटिक रिकॉर्ड मेंटेन होगा और उसके वजह से आप प्रॉफिट निकाल पाओगे, फिर आप अपना पोजीशन भी पता कर सकते हो, communication accounting information to user भी कर सकते हो। लीगल नीड्स, लीगल नीड्स कई बार ऐसा होता है कि मान लो आपके इनकम टैक्स ने आपके ऊपर केस कर दिया और केस करने के बाद आपसे बोलता है आपके ऊपर पांच करोड़ रुपए के टैक्स की लाइबिलिटी है, लेकिन आप तो बोलोगे सर हमारे पांच करोड़ की लाइबिलिटी तो है ही नहीं। अब कोर्ट में फैसला जाएगा, कोर्ट में फैसला जाने के बाद आप उनको प्रूफ दोगे। क्या प्रूफ दोगे? अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट के, सर हमारा पांच करोड़ का टैक्स लाइबिलिटी नहीं बनता है। तो ऐसे सिचुएशन में इसका काम आ गया। तो वही कहता है मीटिंग लीगल नीड्स। ऐसे बहुत सारे हैं laws, companies act, income tax में जरूरत पड़ जाती है। बिजनेस के एसेट्स को प्रोटेक्ट करता है क्योंकि हमें पता होता है हमारे पास कितने एसेट्स है। Accounting assist the management in the task of the planning, अब प्लानिंग में भी काम आता है। तो सबसे पहले अकाउंटिंग, अब एडवांटेज आ जाए तब भी यही लिखना है, डिसएडवांटेज तो नहीं, और ऑब्जेक्टिव आ जाए तब भी यही लिखना है, और इसके फंक्शन आ जाए तब भी आपने यही लिखना है। इस बात का ध्यान रखिएगा, यही होते हैं, आगे पीछे होते हैं बस। तो क्या क्या हो गया, एक तो सिस्टमेटिक रिकॉर्ड मेंटेन करते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस कैलकुलेट करते हैं, बिजनेस का पोजीशन हम पता करते हैं, कम्युनिकेशन करते हैं, लीगल रिक्वायरमेंट है। बस पांच पॉइंट याद कर लीजिए, इनफ है, बाकी आप आगे पढ़ सकते हैं। आगे कहता है अकाउंटिंग एसेट्स मैनेजमेंट, कहता है distinguish between the book keeping and accounting. चलिए इस पे आ जाते हैं, <clears throat> मैं सारी थ्योरी करता जाऊंगा। अब हम पढ़ने जा रहे हैं सर क्या, बुक कीपिंग।
and accounting. देखिएगा ध्यान से। मान लो आपके सामने, मेरे सामने एक ये पूरा एक बैग है, ठीक है। इस बैग के अंदर अगर मैं बात करूं आपसे तो बड़े सारे मैंने बिल रखे हुए हैं, कुछ अलग-अलग कलर के बिल है, कुछ आपका ग्रीन बिल है और एक मैंने कुछ वाइट बिल रखा है, तीन कलर के बिल है। एक और बिल ले लेते हैं सर, ये येलो था थोड़ा, ये चार कलर के बिल है इसके अंदर, ठीक है। और ये पूरा इस बिल से इस कदर भरा हुआ है जैसे कि पूरा का पूरा फुल है इस बिल से, ठीक है ना। इस बिल से पूरा का पूरा फुल है, मतलब जगह ही नहीं है पूरा। मैंने एक मान लेते हैं कि ये प्लास्टिक का बैग है, एक कट्टा है और उस कट्टे में मैंने ये बिल भरा हुआ है, ठीक है ना। आप समझिएगा ये क्या है सर, ये एक तरीके से हमारा बैग है और इस बैग के अंदर भरा हुआ है ये बिल। होता क्या है कि मैं जब भी दिन में कोई काम करता हूं तो उसके हिसाब से काम करता हूं कि ये वाला जो बिल है ना, ये मान लेते हैं सेल्स का है, ये वाला बिल जो है रेड वाला वो परचेज का है, और वाइट वाला बिल है हमारा एक्सपेंस का, और पिंक वाला बिल है हमारा इनकम का। ऐसे बिल हम ड्रॉ करते बना रखा है। कलर होते हैं हर किसी के बिल के, ये वाला लिया ये वाला लिया। मैं एक चार्टेड अकाउंटेंट के पास गया और मैंने बोला मेरी अकाउंटिंग करो सर। जब मैं चार्टेड अकाउंटेंट के पास जाऊंगा और मैंने अकाउंटेंट करने को दिया तो चार्टेड अकाउंटेंट बोलेगा अपनी सारी डिटेल दो और मैं आपकी अकाउंटिंग कर दूंगा। मैंने क्या करा, ये जो बैग है, कट्टा है, एक तरीके से बिल भरा हुआ है, मैंने ये लो अकाउंटिंग करो। अब जो सीए है चार्टेड अकाउंटेंट, वो तो देखेगा अरे यार ये क्या लेके आया है, तो इसको तो थोड़ी मेरा काम थोड़ी ना है ये कि मैं इसको छांट छांट के पहले सेल की बिल अलग करूं, परचेज की बिल अलग करूं, एसेट्स की बिल अलग करूं, इनकम के, ये मेरा काम नहीं है। तुम इसको प्रॉपर फाइल में लेके आओ और उसकी मैं अकाउंटिंग करूंगा। कौन कहेगा सर? ये सीए कहेगा। भैया अब जो दुकानदार है वो क्या करेगा, इसके ऊपर मेहनत करनी पड़ेगी दुकानदार को। ऐसा नहीं कि आप अगर किसी चार्टेड अकाउंटेंट को जो मर्जी बोलोगे हो जाएगा, नहीं, आप सही से रिकॉर्ड डॉक्यूमेंट दीजिए तो होगा। अब जो दुकानदार है उसने क्या किया, एग्जाम्पल देखिएगा, जो दुकानदार है वो अपने पियून को बुलाया और इस पियून की क्वालिफिकेशन मान लेते हैं टेंथ पास है या टेंथ फेल भी मान सकते हो। इसको मैंने एक जिम्मेदारी दी कि आप एक काम करो, जितने भी पिंक वाले ये जो है, पिंक कह लो मैजेंटा कह लो, ये इस कलर के पर्ची को अलग करो, इस कलर के पर्ची को अलग करो, इस कलर के पर्ची को अलग करो और इसको एक फाइल में बना दो। अब जब फाइल बन जाएगी तो इस फाइल को अब मैं चार्टेड अकाउंटेंट के पास लेके जाऊंगा और वो फिर मेरी इसकी अकाउंटिंग करेगा। समझ में आया ये कहानी, समझ में आया आप सभी को? अगर ये कहानी समझ में आ गया तो वही आता है हमारा कि जो बुक कीपिंग है ना, जो प्यून है वो बुक कीपिंग करेगा और जो अकाउंटिंग है वो एक चार्टेड अकाउंटेंट करेगा। तो इसके बीच में डिफरेंस आ जाता है। तो बुक कीपिंग पहले होगा या अकाउंटिंग पहले होगा, कमेंट में बताइए आप। अगर मैं बोलूं प्राइमरी और सेकेंडरी, तो पहले बुक कीपिंग होगा या पहले अकाउंटिंग होगा, बताइए कमेंट में फटाफट। जितने बच्चे लाइव हैं बताएं फटाफट, पहले बुक कीपिंग होगा या पहले अकाउंटिंग होगा, अगर एग्जाम्पल सुन रहे हो तो आप, क्योंकि देखो साथ के साथ आप कमेंट में बताते जाओगे तो आपके लिए भी अच्छा रहेगा, मेरे लिए भी। तो, अ, शुभांकर पॉल का आ गया सर पहले बुक कीपिंग होगा, बिल्कुल सही, यानी आपको समझ में आ रहा है। उसके बाद क्या होगा, अकाउंटिंग। डिफरेंस, बुक कीपिंग पहले होता है, अकाउंटिंग बाद में होता है। ये मैं ये भी कह सकता हूँ when book keeping and accounting start. Sir book keeping के लिए आपको कोई क्वालिफिकेशन चाहिए क्या? क्या कोई क्वालिफिकेशन चाहिए बुक कीपिंग के लिए आपको? क्या बताइए फटाफट से। <clears throat> सभी ने बुक कीपिंग बताया, तो मेरा जवाब है सर बुक कीपिंग के लिए कोई स्पेशल ऐसा कोई क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए, जबकि अकाउंटिंग के लिए हमें चाहिए। क्या बुक कीपिंग में प्रीपेड आउटस्टैंडिंग ये सब होगा क्या? नहीं होगा, जबकि अकाउंटिंग में होगा। क्या बुक कीपिंग में बैलेंस शीट फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाए जाएंगे? नहीं होगा, लेकिन अकाउंटिंग के अंदर ये सारी चीजें होंगी। तो अगर ये बातें समझ में आ गई तो फटाफट से हम देखते हैं sir what is the difference between the book keeping and accounting. तो बड़ा सिंपल सा है, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, मैं थोड़ा एक बार में दिखाने की कोशिश करता हूँ। स्कोप, बुक कीपिंग इन्वॉल्व आइडेंटिफाई, मतलब ढूंढ रहा था वो ट्रांजैक्शन, ठीक है, मैं एक बार फटाफट पढ़ भी देता हूँ क्या बोलता है। एक तो आइडेंटिफाई कर रहा था वो, ढूंढ रहा था ट्रांजैक्शन, और इसके बाद क्या कर रहा था, क्लासीफाई, चुन भी रहा था कौन सा करना है। अकाउंटिंग क्या कर रहा था, इट्स एडिंग, ये बुक कीपिंग के बाद बुक कीपिंग एडिंग कर रहा है, क्या कर रहा है, क्लासीफाई ट्रांजैक्शन को समराइज करके एक इंटर रिलेटेड ट्रांजैक्शन बना रहा है। स्टेजेस से आ जाइए, ये अगर आपको समझ में नहीं आया तो स्टेजेस समझ लीजिए। बुक कीपिंग प्राइमरी होता है और ये कौन सा होता है हमारा सेकेंडरी, दूसरे नंबर पे। ऑब्जेक्टिव, मेंटेन सिस्टमेटिक रिकॉर्ड, यानी सारी फाइल मेंटेन हो जाए, और इसका ऑब्जेक्टिव होता है कि फाइनेंशियल पोजीशन बिजनेस का बताना, प्रॉफिट एंड लॉस निकालना, ठीक है ना। आ जाइए नॉलेज, बुक कीपिंग के लिए आपको कोई हायर नॉलेज नहीं चाहिए, जबकि अकाउंटिंग के लिए आपको हायर नॉलेज चाहिए। परफॉर्मेंस, बुक कीपिंग आपका जूनियर स्टाफ करेगा और ये सीनियर स्टाफ करेगा, क्योंकि सीए एक सीनियर है। नेचर ऑफ जॉब, ये रूटीन हमेशा होता है और ये जब एक बार महीने में कर लिया जाता है। तो होपफुली आपको ये पढ़ेंगे, पहले पॉइंट को अगर छोड़ दे तो बाकी दो तीन चार पांच पॉइंट वही है जो हमने एग्जाम्पल में लिया था। तो होपफुली आपको समझ में आ गया होगा कि बुक कीपिंग और अकाउंटिंग में क्या डिफरेंसेस है। एग्जाम में पूछा जाता है लेकिन इतना मच मोर नहीं जाता, बस आपने रीड करके जाना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर फोर आता है, थर्ड आता है कैश बेसिस अकाउंटिंग और एक्रूअल बेसिस। ये भी बड़ा आसान है यार, आपने समझना है। <clears throat> एक होता है कैश बेसिस, अकाउंटिंग एक होता है एक्रूअल। कई बार ना मैं कुछ ऐसे भी एग्जांपल ले लेता हूं जो कि रियल लाइफ में वो एग्जिस्ट भी नहीं करता, लेकिन मुझे आपको समझाने के लिए बोलना पड़ता है, ठीक है ना। और कई बार उसके अंदर दूसरी चीजें भी होती है, तो कई बार दूसरे आ, कोई वीडियो डलती है जब तो देखते हैं तो बोलते हैं सर आपने तो गलत बताया। मैं कई चीजों को आपको इस हिसाब से बताता हूं कि आपको समझ आए और आप थ्योरी को लिख पाओ, ठीक है ना। ऐसा मेरा कोई ऑब्जेक्टिव नहीं होता है कि मैं आपको बिल्कुल स्ट्रिक्टली स्ट्रेट फॉरवर्ड जो किताब में है एज इट इज ही बताऊं और फिर आपको समझ में आए। मेरा पर्पस है आपको समझाना, चाहे इधर उधर के थोड़े से एग्जाम्पल भी लेने पड़े। सर <clears throat> मैं एक दिन मेट्रो में गया, आप भी मेट्रो में गए होंगे दिल्ली में हो तो, और मेट्रो के अंदर अगर आप उधार टोकन लेना चाहते हो तो क्या मिल सकता है? पहला मेरी बात का जवाब दीजिए। मेट्रो के अंदर अगर आप जाएंगे तो उधार टोकन लेना चाहेंगे तो मिलेगा ही नहीं मिलेगा? सर नहीं मिलेगा। इसके बाद आप एयरलाइंस में गए, इंडियन एयरलाइंस में, तो इसके अंदर आपने बोला भैया मुझे टिकट दे दो मैं कल पैसे दे जाऊंगा, तो नहीं मिलेगा। आप रेलवे में गए और रेलवे में आपने बोला कि भैया मेरे पास किराया नहीं है मैं बाद में लौटा दूंगा, तो नहीं मिलेगा। यानी इन तीनों की जो अकाउंटिंग हो रही है सिर्फ किस ट्रांजैक्शन को देख रहे हैं, वो सिर्फ कैश वाले ट्रांजैक्शन को ही लेते हैं। कैश और बैंक यहां पे एक ही है। एक्रूअल बेसिस अकाउंटिंग क्या होता है, जहां पे दोनों बातें इन्वॉल्व हो जाए, कैश भी चलेगा काम और क्रेडिट भी चलेगा। तो सबसे पहले मेजर डिफरेंस है कि कैश बेसिस अकाउंटिंग और एक्रूअल बेसिस, और एक्रूअल बेसिस को मर्केंटाइल बेसिस भी अकाउंटिंग कहते हैं। तो कैश बेसिस अकाउंटिंग के अंदर सिर्फ कैश वाले ट्रांजैक्शन को लिया जाता है और एक्रूअल बेसिस अकाउंटिंग में दोनों लिए जाते हैं, कैश और एक्रूअल। अब देखिए कैश बेसिस अकाउंटिंग के क्या है, जैसे कि मान लो मैं एक बस में गया, मैं बस में गया, ठीक है, और बस में इतनी भीड़ है मुझे अगले स्टॉपेज पे उतरना है, मेरा यहाँ स्टॉपेज है, यहाँ स्टॉपेज पे मुझे उतरना है, लेकिन बस वाले में इतनी भीड़ है कि कंडक्टर ने टिकट ही नहीं काटा, लेकिन मेरा स्टॉपेज आ गया, तो मैं तो यहाँ उतर जाऊंगा भाई, मैं थोड़ी वेट करूंगा कि भाई कंडक्टर तू मेरा टिकट काट, मैं उतर गया अपने डेस्टिनेशन में। क्या मैं उस वाले बस वाले को कल पैसे दूंगा? तो जवाब है उस बस वाले को मैं कल कोई भी पैसे नहीं देने वाला, क्योंकि मैं उतर गया, टिकट कटा तो ठीक, नहीं कटा तो कोई बात नहीं। लेकिन एक्चुअल फैक्ट्स देखो तो जब ये अपना प्रॉफिट एंड लॉस बनाएगा तो उसके अंदर जो इसका नुकसान हुआ है मेरे पांच रुपए का, क्या दिखाएगा? वो नहीं दिखाएगा, क्योंकि उसको पता ही नहीं होगा। तो यानी इसका जो प्रॉफिट एंड लॉस बनेगा उसका हमेशा करेक्ट नहीं होगा, लेकिन इसका जो प्रॉफिट एंड लॉस बनेगा वो हमेशा करेक्ट होगा। तो इसके financial statement true and fair view नहीं रिप्रेजेंट करेंगे और इसके financial statement true and fair view represent करेंगे। Sir true and fair view का मतलब होता है एकदम फाइनेंशियल स्टेटमेंट बिल्कुल सही चीजें बता रहा है, ट्रू एंड फेयर व्यू का मतलब यही होता है।
तो अब आपको सिंपल समझना है सर, कैश बेसिस अकाउंटिंग के अंदर सिर्फ कैश वाले ट्रांजैक्शन को लिया जाएगा, कैश बेसिस के financial statement true and fair view represent नहीं करता। कैश बेसिस फाइनेंशियल अकाउंटेंट कोई भी कर सकता है, इसके अंदर कोई नॉलेज की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको काउंटर पे बैठना है, टिकट काटना है, पैसे लेना है। लेकिन एक्रूअल बेसिस अकाउंटिंग के अंदर कैश और क्रेडिट दोनों लिया जाता है। Accrual basis accounting financial statement true and fair view होता है। यहाँ पे आपको अकाउंटिंग की नॉलेज होना चाहिए, जहाँ पे उधार नगद सब कुछ लिख के चलना है, prepaid outstanding. Cash basis accounting बहुत कम है इंडिया के अंदर, एक्रूअल बेसिस अकाउंटिंग ज्यादा एक्सेप्टेबल होता है कैश बेसिस के कंपैरेटिवली। तो डिफरेंस आ जाता है कि what is the difference between the cash basis accounting and accrual basis accounting. पहले थोड़ा सा कैश बेसिस अकाउंटिंग बताया गया है कि अंडर दिस अकाउंटिंग सिस्टम क्या बताया, देखिए क्या कहता है कि इस अकाउंटिंग सिस्टम के अंदर अकाउंटिंग ओनली कैश रिसिप्ट्स को और कैश पेमेंट को रिकॉर्ड किया जाता है। अगर ऐसा कोई ट्रांजैक्शन है जो से आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस वगैरह है, इसको रिकॉर्ड नहीं किया जा सकता। यही एक्रूअल बेसिस में है। तो मैंने तो समझा दिया, आपने पढ़ना है बस इसको, ठीक है। मेजरली डिफरेंस देख लीजिए, जिस डिफरेंस की बात चल रही थी, ठीक है। कहता है कि in this case only cash transaction are recorded, ठीक है। In this case both cash and credit recorded. Under this basis there is no outstanding prepaid expense are recorded. Under this basis prepaid outstanding और ऑल्सो सारी चीजें रिकॉर्ड करते हैं। Income statement will be show lower income case there is item prepaid outstanding. Income statement show the reality relatively higher income, इसमें हायर इनकम होते हैं क्योंकि देखा मैं बस से उतर गया तो उसकी इनकम कम ही रह गई, लेकिन ये तो इनकम ज्यादा दिखाएंगे क्योंकि उधार लिखा है और कल मेरे से पैसे वापस ले लेंगे। आगे क्या कहते हैं, <clears throat> income statement will be show relatively high income और if there are the item outstanding expense and income in advance. कहता है income statement show relatively lower income if there is item outstanding expense income receive in advance. आ, ये पार्ट मैं एक बार को, इस पार्ट को एक बार आप काट दीजिएगा। मैं देखो मैं आपके साथ पास टेन ईयर होगा, इस पार्ट को काट दीजिएगा। This basis of accounting simple because does not required any technical knowledge. Simple है भाई, इसके अंदर टेक्निकल नॉलेज चाहिए आपका, नॉट आपका रिलायबल, ये रिलायबल कम है जबकि ये आपका रिलायबल है। नॉट रिकॉग्नाइज, ये रिकॉग्नाइज कंपनीज एक्ट नहीं करती और कंपनीज एक्ट इसको रिकॉग्नाइज करती है, कहता है। तो ये इसमें कुछ एक पॉइंट्स आप पढ़ लीजिएगा, जो मैंने बताया वही सारी बातें यहाँ पे लिखी हुई थी। तो हम चार क्वेश्चन कर चुके हैं, पहला चैप्टर देखो खत्म होने वाला है। इसके कहता है write short note accounting information system. Accounting information system क्या है हमारा, इसके ऊपर कई बार क्वेश्चन पूछा भी गया है और आपको पता भी होना चाहिए, ठीक है ना। छोटा सा पॉइंट है, एक बार पढ़ देते हैं। अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन, जहां से हमें अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन मिलता है वो सिस्टम क्या है, किस तरीके से काम करता है। तो बेसिकली ये अगर मैं बात करूं थोड़ा थोड़ा कंप्यूटर से रिलेटेड आ जाता है। तो कहता है an information system accounting collect data, data collect करता है, जैसे कि आप टैली में क्या करोगे, डेटा डालोगे। Communicate economic information about the organisation, और उसके अंदर हमें पैसे के लेन देन को उस कंप्यूटर में डालना है। Wide variety of user these decision actions related to the performance, और बहुत सारे यूजर्स इसी को देखते हैं और इसी को समझते हैं। Accounting process being the identification, transaction and end of the preparation financial statement. Every step of the process, her step में प्रोसेस होगा। जनरेशन इंफॉर्मेशन, यानी जैसे आप टैली में काम करते हो, ग्रुप बनाते हो या फिर आप लेजर बनाते हो, ये सारी चीजें करते हो, तो इसके ऊपर ये सारा का सारा है। तो इसे पढ़ लीजिएगा, ये मैं कहूँगा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कंप्यूटर का है तो इंपॉर्टेंट है, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो मैं जो चीजें इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, होपफुली आपके पास टेन ईयर होगा, टेन ईयर में से आप देख देख के पढ़ रहे होंगे कि क्या चीजें इंपॉर्टेंट है। मैं पूरा का पूरा टेन ईयर आपको अच्छे से समझा रहा हूँ। User of accounting information and their needs, कौन कौन से यूजर्स हैं और इसके क्या नीड्स है। तो देखो यहाँ पे दो यूजर होते हैं, बेसिकली यहाँ बताया नहीं है, लेकिन मैंने आपको अभी बताया था कि सर कितने यूजर्स होते हैं अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन के। तो देखिए दो है, एक इंटरनल और एक एक्सटर्नल, और इसके यूसेज बताने हैं, ठीक है ना। तो अभी हम बता चुके हैं इसको। कहता है ऑनर, ऑनर कौन होता है, बिजनेस के अंदर होता है, तो कौन से यूजर्स हैं, they are know the financial position, तो ये इंटरनल यूजर्स हो गए। आपका ये पॉइंट्स दे सकता है और पूछा जा सकता है। क्रेडिटर एंड लीगल कि ये क्या-क्या इंफॉर्मेशन यूज करेंगे, तो ऑनर क्या करेगा, बैलेंस शीट देखेगा, डिसीजन लेगा। क्रेडिटर क्या करेगा, अगेन उसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट में इंटरेस्टेड होगा। क्रेडिटर ये देखेगा कि मेरे पैसे वापसी मिलेंगे नहीं मिलेंगे, उसके कैश फ्लो को देखेगा। मैनेजमेंट क्या देखेगा, long term liability, short term liability, इस तरीके से देखेगा। पोटेंशियल इन्वेस्टर ये देखेगा कि भैया बैलेंस शीट कैसी है बिजनेस के, हमें इसमें पैसा लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। एम्प्लॉय देखेगा कि भैया इस टाइम पे सैलरी दिया जा रहा है नहीं दिया जा रहा, तो ये सारी बातें लिखी हुई है। गवर्नमेंट क्या देखेगा, अपने टैक्स के लिए देखेगा। तो यूजर्स पढ़ लीजिएगा, इंटरनल और एक्सटर्नल। ग्यारहवीं क्लास के अंदर भी ये पार्ट्स है, और इसको मैंने अभी तो देखो मैं थोड़ा सा फास्ट करा रहा हूँ, बाकी जो थ्योरी वाले चैप्टर में उसमें मैंने बहुत स्लो कराया है, तीन साढ़े तीन घंटे की चार घंटे की जो भी थ्योरी है स्लो कराया है। अगर इनकेस किसी पार्ट में आपको लगता है कि मैंने फास्ट कराया तो उस थ्योरी में जाके आप कर सकते हैं। कहता है कि इंपॉर्टेंट नोट्स नॉच, कहता है write a short note on the importance classification of the business expenditure into revenue capital expenditure. काफी इंपॉर्टेंट है और ये एग्जाम में आएगा, आप पढ़ जरूर लीजिएगा। अब हम बात कर रहे हैं सर एक्सपेंडिचर की।
ठीक है, ध्यान दीजिएगा। सर एक्सपेंडिचर को ना तीन हिस्से में बांट दिया गया है। एक होता है हमारा कैपिटल एक्सपेंडिचर, एक होता है हमारा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और एक होता है हमारा डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। काफी इंपॉर्टेंट है, इसमें से क्वेश्चंस पूछा गया है, अभी पेपर में भी आया था और अब भी आने के चांसेस पूरे पूरे होते हैं। Accrual basis accounting, cash basis accounting पे भी आए हुए क्वेश्चंस है पुराने टाइम पे। सर कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है? एक्सपेंडिचर का मतलब सबसे पहले ही बात करूँ, जहाँ मैंने पैसा, जहाँ मैंने पैसा खर्चा किया मेरे लिए एक्सपेंडिचर, जहाँ मैंने पैसा खर्चा किया मेरे लिए एक्सपेंडिचर। मैं मकान खरीदने गया ये भी मेरे लिए पैसा खर्चा है, मैं अपने लिए कपड़े खरीदने गया ये भी मेरे लिए पैसे खर्चा है, मैं अपने लिए कोई खाना खरीद के खाता हूँ ये भी मेरे लिए एक्सपेंडिचर है। तो जिस चीज पे मैं खर्च करूँगा उसे एक्सपेंडिचर बोलेंगे, पहली बात। सर दूसरी बात, अगर हम किसी एसेट्स को खरीदने पे खर्च करने गए, अगर किसी एसेट्स को खरीदने पे खर्च करने गए, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने मशीनरी खरीदा, तो उस टाइप के एक्सपेंडिचर को कौन सा एक्सपेंडिचर बोलोगे? Capital expenditure. ऐसा एक्सपेंडिचर जो किसी को एसेट्स को खरीदने के लिए करते हैं या एसेट्स को मेजर पार्ट रिपेयर करवाने के लिए करो, एसेट्स के मेजर पार्ट को रिपेयर करवाने के, रिपेयर भी वर्ड मैंने गलत लगाया, एक्सटेंशन करने के लिए। जैसे मान लो आपके पास एक सिलाई मशीन है, ठीक है, आपके पास एक सिलाई मशीन है और इस सिलाई मशीन को आप नॉर्मली अभी हाथ से चला रहे हो, आपने इसके अंदर एक खर्चा कर दिया, इसके अंदर मोटर लगा दिया ताकि ये सिलाई मशीन बहुत अच्छे से चलने लगे और आपके कम एफर्ट से चले। तो जो मोटर लगाया वो कौन सा एक्सपेंडिचर कहलाएगा? कैपिटल एक्सपेंडिचर कहलाएगा, ठीक है ना। लेकिन अगर मैंने इसके ऊपर पेंट करा दिया तो पेंट कराने से कोई बेनिफिट थोड़ी ना मिलेगा आपको, तो ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। तो सर कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है? अगर किसी एसेट्स को खरीदते हैं और उसके ऊपर खर्चा होता है और खरीदते टाइम पे any kind of expenditure done, चाहे वेजेस हो, सैलरी हो, किसी भी तरीके का, तो वो भी कैपिटल एक्सपेंडिचर का पार्ट हो जाता है। लेकिन बाद में अगर उसके ऊपर खर्च करोगे, रिपेयर करोगे, तो ये कैपिटल एक्सपेंडिचर नहीं होता। लेकिन बाद में अगर कुछ ऐसा खर्चा किया गया है जिससे कि उसके काम करने की जो कैपेसिटी है वो बढ़ जाए, तो भी वो कैपिटल एक्सपेंडिचर माना जाएगा। जैसे मान लो मैंने एक ये रूम है जहां पे मैं क्लास ले रहा हूं प्रॉपर तरीके से, तो जब लिया था तो कैपिटल एक्सपेंडिचर। अब मैं इसका व्हाइट वॉश वगैरह करा देता हूं तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। अब मैंने क्या करा, एक दीवार डलवा दी और दो क्लासरूम बना लिया, तो ये भी कैपिटल एक्सपेंडिचर हो जाएगा, क्योंकि जब मैंने दीवार डलवाया तो वहां पे मेरे काम करने की कैपेसिटी क्या हो गई, बढ़ गई, ठीक है ना। अब सर रेवेन्यू एक्सपेंडिचर वो खर्चे जो कि साल के अंदर अंदर बेनिफिट मिलता है, यानी जितने भी प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर आते हैं आपके खर्चे, सारे के सारे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, और जितने भी बैलेंस शीट के एसेट्स में आ जाते हैं सारे के सारे कैपिटल एक्सपेंडिचर। तो पहले ये दोनों खर्चे को देख लो, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में क्या आ जाएगा, बिजली का बिल आ जाएगा, रेंट आ जाएगा, सैलरी आ जाएगा, जैसे कि मैंने रेंट एग्जांपल, तो एक साल से कम के खर्चे के लिए होता है। डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, मैं बहुत सारे ढेरों प्रोडक्ट ऐसे बता दूंगा जो कि अब एग्जिस्ट नहीं करता, लेकिन फिर भी आपको कहीं ना कहीं याद होगा, कहीं ना कहीं आपको याद होगा, अब एग्जिस्ट भी नहीं करता, कहीं ना कहीं आपको याद होगा। जैसे कि <clears throat> खूब सारे प्रोडक्ट हैं जिसकी पहले कभी ऐड आया करता था, लेकिन अब ऐड आना बंद हो गया है, या फिर वो कंपनी कंप्लीटली बंद हो, बंद हो चुका है। अगर मैं बात करूं <clears throat> जैसे कि एयरसेल, अगर आप सभी ने किसी ने एयरसेल का नाम सुना हो तो एयरसेल का एडवर्टीजमेंट किया करते थे महेंद्र सिंह धोनी। तो जो एयरसेल था उसका ऐड मैंने देखा है, तो मुझे उस ऐड दिमाग में हमारे याद है, लेकिन कंपनी नहीं है, और कंपनी होती तब भी मान लेते हैं हमारे दिमाग में एक पल को याद होता। तो कुछ ऐसे प्रोडक्ट होते हैं, ऐसे खर्चे करते हैं जो कि खर्चे प्रोडक्ट के ऊपर नहीं किए जाते, उसके प्रमोशन पे किए जाते हैं। तो डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है सर, ये एडवर्टीजमेंट होता है जो कि एक बहुत बड़ा एक्सपेंस किया जाता है, बहुत ह्यूज एक्सपेंडिचर किया जाता है, लेकिन इसका बेनिफिट हमें उस साल नहीं मिलता, कई सालों तक। अब एयरसेल मुझे जहां तक याद है, आ, ये मेरे ख्याल 2015-16 में ही बंद हो चुका है कंपनी, लेकिन मुझे आज भी याद है। ऐसे ही <clears throat> अगर हम कुछ बात करें निरमा, आपने निरमा नाम सुना होगा, निरमा सर्फ, तो मेरे ख्याल निरमा सर्फ अब बंद ही हो चुका होगा, मैंने तो अभी तक नहीं देखा, लेकिन कहीं ना कहीं आपने ऐड सुना होगा कि निरमा सर्फ भी आता है। इसी तरीके से अगर मैं और भी कुछ चीजें बात करूं जो कि पुराने टाइम पे चलता था, अब बिल्कुल बंद सा हो चुका है और अब दिखता नहीं है। कई बार आप यूट्यूब वगैरह पे देखते हो पुरानी यादें, तो उस टाइप में दिख जाता है, अरे यार ये तो हमने बचपन में देखा था, लेकिन अब ये चीजें रहा ही नहीं। तो ये कैसे देखा था आपने, कहीं ना कहीं कोई एडवर्टीजमेंट देखा था, या फिर आपके दिमाग में कुछ आपके ऐसा एडवर्टीजमेंट था जो कि आज तक चल रहा है। जैसे मैं बात करता हूँ एटलस साइकिल, कभी ना कभी ऐड देखा होगा, लेकिन आज के टाइम पे ये कंपनी बंद हो चुकी है एटलस साइकिल की। तो इसका ऐड मैंने देखा था, सुनील शेट्टी इसका एडवर्टीजमेंट किया करता था। तो जब सुनील शेट्टी को मैंने 5 करोड़ रुपए दिया होगा, तो वो हम एक बार में प्रॉफिट एंड लॉस में नहीं दिखाएंगे, ऐसे तो लॉस में पहुंच जाएगी, उसको हम 5 सालों या 7 सालों में तोड़ तोड़ के दिखाते हैं। तो हमने एक्सपेंडिचर को डेफर्ड कर दिया, बांट दिया, तो इसलिए इसका नाम क्या पड़ गया, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। अगेन तीनों को देखते हैं, कैपिटल एक्सपेंडिचर, कोई भी एसेट्स खरीदोगे कैपिटल एक्सपेंडिचर, अगर कोई बाद में भी खर्च करते हो और उससे एसेट्स की कैपेसिटी बढ़ जाती है तो वो भी कैपिटल एक्सपेंडिचर। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर वो खर्चे जो एक साल के अंदर अंदर बेनिफिट मिलता है, और डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जिसको कर तो दिया लेकिन इसका बेनिफिट सालों साल तक मिलता रहेगा, लेकिन over the five to seven year हम इसको डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। चलिए सर, तो ये अब हमने एक थोड़ा सा थ्योरी देखा। अब यहाँ पे आ जाते हैं कि कहता क्या है सर क्वेश्चन में। कहता है राइट शॉर्ट नोट, एक नोट आता है, हमेशा आता है, इंपॉर्टेंस क्लासीफाई द बिजनेस के एक्सपेंडिचर को करो, और ये कौन किसमें होता है, रेवेन्यू में हो सकता है, कैपिटल में हो सकता है, डेफर्ड रेवेन्यू में हो सकता है, तीन ही हो सकते हैं। जो मैंने चर्चा करी है पूरा का पूरा यहाँ पे आपको मिल जाएगा लिखा हुआ क्लासीफाई, तो इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, आपको इसके बुक के अंदर भी अच्छे से मिल जाएगा, आपको बस रीडिंग लगाना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो जो इंपॉर्टेंट है मैं बोलता जाऊंगा इंपॉर्टेंट है, जो कि एग्जाम में पूछा जाएगा, तो आप पूछोगे पूछा जाएगा तो जी हाँ ये इंपॉर्टेंट है, जी हाँ ये इंपॉर्टेंट है, मैं कहूँगा ये सर इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और इसको तीनों को अलग-अलग बड़े, अ, डिटेल में पढ़िएगा, ठीक है ना। मेरा काम था समझाना, मैंने समझा दिया, पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। कहता है explain advantage and limitation of the financial accounting. मैंने पहले ही बता दिया एडवांटेजेस क्या है, प्रॉफिट एंड लॉस बनाना, सिस्टमेटिक रिकॉर्ड मेंटेन करना, बिजनेस के फाइनेंशियल पोजीशन करना, लॉ के लिए रिक्वायरमेंट है, अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन। तो वही सारे पॉइंट्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे जो हमने पहले पढ़ा था, तो लिख सकते हो एज इट इज, ठीक है ना। इसके बाद आ जाते हैं सर डिसएडवांटेज। डिसएडवांटेज के अंदर एक पार्ट है, सबसे पहले डिसएडवांटेज में देखो रिकॉर्ड्स <clears throat> सिर्फ मॉनेटरी आइटम को रिकॉर्ड किया जाता है। मैं डिसएडवांटेज कहाँ से स्टार्ट है भाई, लिमिटेशन देख लीजिए, ये पढ़ लीजिएगा बस, एक आपको वैसे थोड़ा पता होगा, मैं बताता जाऊंगा कि ये सर मॉनेटरी आइटम रिकॉर्ड करता है। अब जैसे मान लो हमारे लिए ना एम्प्लॉय भी एसेट्स होते हैं, अगर आपके मेरे मान लो कोई स्टाफ आपने बात किया, अगर कोई मेरे एम्प्लॉय है वो आपको सही बिहेवियर नहीं कर रहा है, ऐसा एम्प्लॉय नहीं है, तो मेरा तो नुकसान ही होगा, तो एम्प्लॉय भी एसेट्स होते हैं। लेकिन सर एसेट्स इसकी एक सबसे बड़ी कमी है कि अकाउंटिंग करते समय पे उसके हम वैल्यू को कंसिडर ही नहीं करते हैं, हम सिर्फ कैश बेसिस ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड कर, मतलब जो मॉनेटरी में है उसको रिकॉर्ड कर लेते हैं। अब अगर consideration of the no consideration of price level changes, अगर मान लो मैंने कोई एसेट्स है, कोई एसेट्स बिल्डिंग खरीदा, मैंने दस लाख का बिल्डिंग खरीदा और बैलेंस शीट में मैंने दस लाख रुपए का दिखा रखा है बिल्डिंग, पांच साल बाद भी देखूंगा तो मैं दस लाख रुपए का ही बिल्डिंग मुझे नजर आएगा पांच साल बाद, नो चेंजेस, अगर मैं डेप्रिसिएशन प्रोविजन नहीं लगा रहा, जबकि पांच साल बाद बिल्डिंग की वैल्यू बढ़ जाएगी। तो इसको बेसिकली बोलते हैं हिस्टोरिकल कॉस्ट, हिस्टोरिकल कॉस्ट पे।
इसके अंदर कहता है नो रियलिस्टिक इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन कभी भी रियल नहीं आता, क्योंकि मान लो कई बार ऐसा पता चलता है यार पिछले साल सामान दिया था और वो पैसा डूब गया यार, तो जो आपने पिछले साल पी एंड एल बनाया तो गलत बन गया ना। पिछले साल का कस्टमर ने पैसा नहीं दिया, पिछले साल का सेल था तो पिछले साल का बैड एस्टिमेट दिखा दे, लेकिन आपको इस साल पता चला है तो आप क्या करते हो, इस साल दिखाते हो। तो जब तक आपका बिजनेस बंद नहीं हो जाता आपको रियल पिक्चर पता ही नहीं चल सकता प्रॉफिट एंड लॉस, उसमें कमियाँ रहती है। तो एक तो ये है। दूसरा विंडो ड्रेसिंग। विंडो ड्रेसिंग का मतलब क्या होता है इसको समझ लेते हैं, इस पे अलग से क्वेश्चन पूछा जाता है। सर विंडो ड्रेसिंग, थोड़ा नाम थोड़ा अटपटा है, क्या करें। Window dressing, sir window dressing क्या होता है? सर विंडो ड्रेसिंग क्या होता है, जैसे मान लो एक पर्सन है और इस पर्सन की बात करें तो ये क्या काम करता है सर, ये काम करता है, ये अपने एक मान लेते हैं एक रिक्शा चलाता है ये, ठीक है ना, एक रिक्शा चलाता है, रिक्शा बनाना तो नहीं आता, या मान लेते हैं एक दुकान चलाता है। और किस चीज की दुकान है सर, इसकी एक मोची की दुकान है, यानी ये कॉबलर है, एक मोची की दुकान है। और ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में जाता है और बोलता है मुझे 500 करोड़ रुपए का लोन, लोन चाहिए। क्या पॉसिबल है इसको मिल जाएगा 500 करोड़ का लोन? तो जवाब है सर, जब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के पास जाएगा तो सबसे पहले एसबीआई क्या बोलेगा, भैया तुम अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट दिखाओ, तुम कितना कमाते हो ये बताओ। ये तो मोची बोल देगा कि भाई मैं तो कमाता हूँ 2000 करोड़ रुपए, तो क्या मान लेगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया? नहीं, दिखाना पड़ेगा। तो अब मान लेते हैं मोची ने बोला जी मेरी कमाई है 2000 रुपए इस महीने की, और बोलता है मुझे 500 करोड़ का लोन चाहिए, तो स्टेट बैंक का जो मैनेजर है ये फटाफट इसे तो मार पीट के भगा देगा, बोलेगा भाई नहीं मिलेगा तेरे को लोन। अब ये क्या करता है, एक चाल चलता है मोची जो है, एक चाल चलता है। चाल क्या चलता है, एक चार्टेड अकाउंटेंट के पास चला जाता है और उससे बोलता है देख भाई मैं तेरे को 100 करोड़ रुपए दूँगा, तू एक काम कर कुछ पेपर पे बैलेंस शीट बना दे और पी एंड एल बना दे और वहाँ पे 3000 करोड़ रुपए का प्रॉफिट दिखा दे। सीए से बोला उसने। सीए ने 100 करोड़ के लालच में इसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट में फेक एंट्री सारी करके एक दिखा दिया। अब ये ट्रांजैक्शन एसबीआई के पास लेके जाएगा तो एसबीआई तो बोलेगा यार बड़ी अच्छी कंपनी है, आपको तो 500 करोड़ क्यों, मैं तो आपको 1000 करोड़ का भी लोन दे दूँगा, लेना चाहते हो तो ले सकते हो। अब अगला ये मोची 1000 करोड़ रुपए का लोन लेके भाग जाएगा तो बैंक तो डूबेगा ही ना। तो अकाउंटिंग की सबसे बड़ी कमी एक ये भी है कि अकाउंट्स के अंदर जो डेटा लिखा होता है कई बार उसे जानबूझकर बढ़ा चढ़ा के दिखाया जाता है, जिसको बोलते हैं मैनिपुलेशन करना। तो मैनिपुलेशन को ही हम दूसरे अकाउंटिंग शब्द में बोलते हैं विंडो ड्रेसिंग। तो यहाँ पे शब्द आ जाता है सर विंडो ड्रेसिंग। तो क्या है विंडो ड्रेसिंग, एक बार देख लीजिए। कहता है व्हेन अकाउंटिंग आपका, आपका resorts to the window dressing in the balance sheet, balance can not be आपका एग्जिट जो होता है ट्रू एंड फेयर व्यू। तो ये थोड़ा सा आप इंटरनेट से भी निकाल के पढ़ लीजिएगा विंडो ड्रेसिंग क्या होता है। तो मैंने जो समझाना था समझा दिया। ये थे कुछ इसके लिमिटेशन।
अब इसके आता है branches of account. Branches of account का मतलब क्या क्या होता है ये समझ लेते हैं। बस पहला चैप्टर जो है ना वो खत्म हो जाएगा हमारा। क्या है सर ब्रांचेस ऑफ अकाउंट, यानी अकाउंटिंग आप कब कब सीखते हो? अगर मैं सिंपल सी बात करूं आपको तुरंत याद हो जाएगा। इलेवेंथ में आपने अकाउंट्स पढ़ा, ट्वेल्थ में आपने अकाउंट्स पढ़ा, और आप 1st year में भी अकाउंट्स पढ़ रहे हो सेमेस्टर 1 में। ये सारी अकाउंट्स के अंदर घूम फिर के आप जो पढ़ रहे हो ना, और 1st year में भी और भी आगे अकाउंट पढ़ोगे तो ये आप पढ़ रहे हो दैट इज फाइनेंशियल अकाउंट। यानी sir financial account is what, मतलब वो अकाउंट जहां पे आपको बिजनेस के फाइनेंशियल ही बताने पड़ रहे हैं, जैसे कि profit and loss, balance sheet. हर बार आगे सेकंड सेमेस्टर में जाओगे वहां भी कॉर्पोरेट अकाउंट आएगा, वहां पे भी आपको फाइनेंशियल ही पढ़ना पड़ेगा। लेकिन जैसे आप सेमेस्टर 3 के अंदर आ जाओगे तो वहां पे वैसे एफएम है, एफएम पार्ट नहीं है इसका, इसकी बाद में बात करेंगे। जैसे ही सेमेस्टर 4 में आ जाओगे वहां पे आप पढ़ोगे कॉस्ट अकाउंट। तो सर कॉस्ट अकाउंट क्या होता है कि आपको हर किसी का फाइनेंशियल्स नहीं बताना, आपको प्रोडक्ट का कॉस्ट, जैसे मान लेते हैं कि मेरे पास ये पेन है तो पेन की कितनी कीमत पड़ रही है, इस पे इंक की कितनी कीमत है, तो ये भी एक अकाउंट का ब्रांच ही है। यानी हम एक तरीके का अकाउंट नहीं सीखते, डिफरेंट डिफरेंट अकाउंट सीखते हैं। तो फाइनेंशियल अकाउंट हो गया, कॉस्ट अकाउंट हो गया। ऐसे ही हम मैनेजमेंट अकाउंट भी आगे पढ़ते हैं सेमेस्टर 5 में जाके। तो मैनेजमेंट मतलब कैसे हम एक अकाउंटिंग के बेसिस पे बिजनेस के अंदर के फैसले ले सकते हैं, वो भी सिखाया जाएगा आपको। तो ये सारी चीजें जो अलग-अलग तरह के अकाउंटिंग सिखाए जा रहे हैं, इसी को बोला गया है ब्रांचेस ऑफ अकाउंट। तो चलिए कितने तरीके के अकाउंटिंग सिखाए गए हैं वो देख लेते हैं। तो ब्रांचेस ऑफ अकाउंट में सबसे पहले फाइनेंशियल अकाउंट है, फिर आपका कॉस्ट अकाउंट है, फिर आपका मैनेजमेंट अकाउंट है, फिर आपका सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग है, फिर एक टैक्स अकाउंट है, कैसे टैक्स की कैलकुलेशन करोगे। तो ये सभी क्या है, ब्रांचेस ऑफ अकाउंट। मैं कहूंगा थोड़ा सा इंपॉर्टेंट, मच इंपॉर्टेंट नहीं, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़िएगा जरूर, ठीक है ना, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। आगे आ जाइए sir, write short note generally accepted principle GAAP. GAAP क्या होता है, आपने 11th क्लास में पढ़ा हुआ है। गैप क्या है हमारा, एक अकाउंटिंग जो बनाया जाता है, जैसे कि इसका बोला जाता है जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल, ठीक है ना, इसे बोला जाता है हमारा गैप।
चलिए पहला चैप्टर खत्म होता है। गैप ऑलरेडी आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा, आईएफआरएस क्या होता है, गैप क्या होता है। गैप बेसिकली एक अकाउंटिंग बॉडी है जिसके अंदर क्या होता है कि प्रॉपर तरीके से अगर हम बात करते हैं ना गैप का, तो गैप क्या है हमारा, जैसे कि बहुत सारे, जैसे अभी आपने जी ट्वेंटी देखा तो क्या है जी ट्वेंटी, बहुत सारे जो देश हैं, अब तो जी ट्वेंटी वन हो गया खैर, जो एशिया के देश हैं और जो जो थे उसके अंदर, मैं ज़्यादा इतना इन्वॉल्व नहीं हूँ इस पॉलिटिकल चीज़ों में, तो जी ट्वेंटी जो है उसके अंदर जितने लोग बैठ के कोई डिस्कशन करते हैं उसे जी ट्वेंटी कहते हैं। ऐसे ही अकाउंटिंग का भी एक मीटिंग होता है, उसको हम गैप कह देते हैं। सिंपल भाषा में समझना है तो इसको आप बस पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट इतना मतलब इंपॉर्टेंट तो है भाई, लेकिन अब इसके बाद ट्रू फॉल्स आ गए, वो एक चीज पढ़ लीजिएगा। जैसे revenue recognition point where the cash receive और एक्रूअल, कहते हैं रेवेन्यू कब रिकॉर्ड करोगे, in the point where cash is receive और एक्रूअल बेसिस अकाउंटिंग। तो कब एक्रूअल बेसिस अकाउंटिंग में कब करोगे, तो इन केस ऑफ एक्रूअल में तो भैया रेवेन्यू तभी रिकॉर्ड कर लेंगे चाहे पैसा मिले चाहे ना मिले। तो ट्रू एंड फॉल्स के कुछ इसको पढ़ लेना है। सर चलिए अकाउंटिंग प्रोसेस कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, टेन ईयर में डाला हुआ है। जर्नल क्या होता है, जर्नल एंट्री आपने करा हुआ है, एक डेबिट साइड एक क्रेडिट साइड होता है। कुछ जर्नल एंट्री के एग्जाम्पल है, तो ये टेन ईयर जिनके पास होगा बच्चे परेशान ना हो। ट्रायल बैलेंस क्या होता है कभी नहीं पूछा जाएगा आपसे। Write and note and accounting process क्या क्या होता है, जैसे रिकॉर्डिंग होता है, क्लासीफाइंग, समराइजिंग, इसके बाद प्रिपरेशन इंपॉर्टेंट नहीं है। डबल एंट्री सिस्टम क्या है, व्हाट इज द डिसएडवांटेजेस, ये ग्यारहवीं में पूछे जाते थे, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो मैं डबल एंट्री जैसे कि एक पार्ट डेबिट होता है एक पार्ट क्रेडिट होता है, ये चीजें हैं। आप फिर भी बस एक बार बस वन टाइम रीडेबल आइटम है कि अगर आ गया तो आप बना के लिख के आएंगे। Explain the classify the accounting example, assets account, liability, capital expenditure, तो ये भी not more important. Give the rule of debit and credit क्या क्या होते हैं, आ, आपका रियल, नॉमिनल, पर्सनल, ये सारे जो रूल्स होते हैं, ये सारी चीजें आपने देखने हैं। State briefly the subsidiary book, not important. What is the ledger and इसके पोस्टिंग कोई इंपॉर्टेंट नहीं है भैया। तो अब मैं टेन ईयर की बात करूं ना, तो टेन ईयर का पहला चैप्टर तो इंपॉर्टेंट है, explain the limitation of trial balance, एक बार ये बस पढ़ लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है, वैसे बहुत लेस इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये जितने भी थ्योरी है आप पर देखना चाहते हो, पहले थ्योरी रिकॉर्ड किया हुआ है। तो what are the final account क्यों प्रिपेयर किया जाता है, नॉट इंपॉर्टेंट। तो जो दूसरा चैप्टर है ना, what are the note deferred revenue expenditure, how deferred revenue expenditure capital, यहाँ प्रॉपर बताया हुआ है, शॉर्ट नोट पहले कम बताया था, ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है, कैपिटल रिसिट्स क्या होता है, कैपिटल रेवेन्यू रिसिट्स क्या होता है। हाँ देखो, जैसे कि कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है, जो कि हम एसेट्स पे खर्च करते हैं, ऐसे ही कई बार एसेट्स बेच के जब पैसा मिलता है तो उसे कैपिटल रिसिट्स बोला जाता है। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है, जो डे टू डे एक्टिविटी पे खर्च किया जाता है। ऐसे ही कई बार ऐसा होता है कि उसे बेच के जब हमें पैसा आ, मिलता है तो उसे रेवेन्यू रिसीट्स कहा जाता है। तो ये सिंपल से थ्योरी है।
प्रीपेड एक्सपेंस और डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में क्या डिफरेंस है, तो ग्रुपिंग, मैपिंग, मास, एक ये वाला वैसे ग्यारहवीं के क्वेश्चंस है, मार्शलिंग ऑफ अकाउंट क्या कहते थे, तो वहां पे ज्यादा पूछा जाता था, तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके एडजस्टमेंट एंट्री मैंने डाले हैं, लेस इंपॉर्टेंट तो कोई बात वाली बात नहीं है। चलिए अब आ जाते हैं मेन, इसमें से क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, जीएसटी क्या होता है। यहां तक सभी बच्चों को क्लियर हो रहा है जितने बच्चे लाइव में हैं, क्योंकि इसके बाद सिर्फ और सिर्फ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स रह जाता है। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स फटाफट से कुछ तो कर ही रखे हैं, कुछ और पढ़ लेंगे, है ना। जीएसटी में किसी बच्चे को डाउट है तो बताइए, जितने बच्चे लाइव हैं किसी स्टूडेंट को जीएसटी में डाउट। पहला चैप्टर इंपॉर्टेंट है टेन ईयर में, सेकंड इंपॉर्टेंट नहीं है, जनरल लेजर वगैरह इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जीएसटी में कह रहा हूं, जितने अभी तक पढ़ लिया सभी को क्लियर है पॉइंट? यस, चलिए, यस सर क्लियर। अब आ जाते हैं जीएसटी। हम जीएसटी की थोड़ी बहुत बातें करेंगे और उसके बाद हम इसको बस रीड करेंगे, पहले हम समझ लेंगे फिर रीड कर लेंगे, ठीक है ना। देखिए सबसे पहले तो जीएसटी, पहले हम बताएं टैक्स की बात करते हैं। वैसे जीएसटी के चैप्टर में डिस्कस किया हुआ है, तो जो हमारा इंडिया के अंदर, अगर इंडिया में बात करें तो इंडिया में, और मैं बाकी कंट्री से मतलब ही क्या, हम इंडिया की सोचेंगे, इंडिया का पूछा जाएगा हमसे। इंडिया में आपके टैक्स दो तरीके के होते हैं। अगर टैक्स की हम बात करें तो इंडिया के अंदर हमारे जो टैक्स होते हैं ये दो तरीके के टैक्स होते हैं। एक होता है हमारा डायरेक्ट टैक्स और एक होता है हमारा इनडायरेक्ट टैक्स। जो डायरेक्ट टैक्स है ना, उसका एक और नाम है, दैट इज इनकम टैक्स। ये सिलेबस का पार्ट ही नहीं है, ये सेमेस्टर पांच में पढ़ोगे, पूरे सौ नंबर का पेपर आता है इसमें से। और जो हमारा इनडायरेक्ट टैक्स है ना, ये हमारा थोड़ा सा पार्ट है, वैसे आपको ये सेमेस्टर नंबर सिक्स में सौ नंबर का पेपर आता है इसमें से पूरा डिटेल। पहले हमारे टैक्सेस जो हुआ करते थे, दैट इज हुआ करता था सेल्स टैक्स, दूसरा वैट वैल्यू एडेड टैक्स, तीसरा हुआ करता था हमारा आ, सर्विस टैक्स, चौथा हुआ करता था हमारा एंटरटेनमेंट टैक्स, पांचवा हुआ करता था हमारा सेंट्रल सेल्स टैक्स सीएसटी, छठा हुआ करता था हमारा एक्साइज तो इतने सारे टैक्स थे। तो जब कभी भी बाहर से कोई कंपनी आती थी ना इंडिया के अंदर कि यार इंडिया में चलो बिजनेस करेंगे, तो उनको ये सारे टैक्स को अलग-अलग डेट पे डॉक्यूमेंट मेंटेन करना होता था। तो इससे क्या करते थे, जो बाहर के इन्वेस्टर्स है वो इंडिया के अंदर पैसे इन्वेस्ट करते हुए बोलते थे यार इंडिया के अंदर लॉ इतने टफ हैं, इतने सारी चीजें हमें इन्वेस्ट करना पड़ता है, इतने सारी चीजें लॉ बनाने पड़ते हैं भैया, हमारे समझ में नहीं आते थे, तो इन्वेस्टर भाग जाते थे। तो गवर्नमेंट ने बोला यार एक काम करते हैं, इन सभी को एक कॉमन नाम दे देते हैं। उन्होंने नाम दे दिया गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, जिसको नाम दे दिया गया जीएसटी। हालाँकि जीएसटी बहुत पहले से आने वाला था, मैंने जीएसटी वाले ऑल्दो चैप्टर में डिस्कस भी किया है, लेकिन जो जीएसटी आया है ना वो एक्चुअल में देखा जाए तो एक्चुअल में 2017 में हमारे इंडिया में 1 जुलाई को एप्लीकेबल हुआ था। 1 जुलाई को इनका पर्पस भी ये था क्योंकि जीएसटी जो करना है वो सीए ने ही करना है, और जो सीए डे होता है वो भी 1 जुलाई को होता है, तो इसलिए जीएसटी उस डेट पे लाया गया, लगभग जो मेरा मुझे लगता है थॉट। <clears throat> और कहता है कि भैया सेल्स टैक्स इन सभी को मिला के किसके नाम में रख दिया गया, जीएसटी में। इससे क्या हुआ, जो फॉरेनर आया, फॉरेनर ने बोला यार इंडिया के अंदर बस जीएसटी भरना है और कुछ नहीं भरना, भले ही ये सारे टैक्स इसमें इन्वॉल्व है। कैसे इन्वॉल्व किया, क्योंकि मान लेते हैं सेल्स टैक्स पे 5% लगता है, तो उन्होंने बोला जीएसटी 5% वाला होगा। सर्विस टैक्स पे मान लेते हैं 18% लगता था पहले, इसने बोला सर्विस टैक्स 18% वाला होगा। यानी जिस जिस पे जो परसेंटेज था अलग अलग परसेंटेज का जीएसटी कर दिया गया बस, और टैक्स के नाम को रिप्लेस कर दिया गया। ये सारे टैक्स कहीं ना कहीं अभी भी एग्जिस्ट करते हैं कुछ चीजों, कुछ चीजों पे। तो हमें पढ़ना है जीएसटी। तो जीएसटी क्या है हमारा, एक तरीके का सिंपल और इन सभी का एक कॉम्प्रिहेंसिव है जीएसटी, बहुत बड़ा वर्ड, मतलब कि बहुत सारी चीजें हैं, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, तो सभी चीज को मिला के एक बनाया गया है जीएसटी। जीएसटी आने से क्या फायदा हुआ सर? जीएसटी आने से एक तो काम हमारा इजी हो गया, दूसरा हमें पहले टैक्स के ऊपर टैक्स लगाना पड़ता था जिसको बोलते हैं कैस्केडिंग इफेक्ट, वो भी हट गया। तीसरा टैक्स की चोरी भी खत्म हो गई एक तरीके से, क्योंकि चैन बन गया मल्टीपल। अब बहुत स्ट्रिक्ट रूल हो गए हैं। मुझे भी हालाँकि एक जीएसटी नंबर लेना है, लेकिन लेने के लिए बड़े सारे स्ट्रिक्ट रूल बना दिए गए हैं, बहुत सारी छानबीन होती है तो मिलता है जाके जीएसटी। तो ये सारा चीजें हमारा टोटल मिला के जीएसटी था। जीएसटी के अंदर आपके इनपुट हैं, आउटपुट हैं, और इसके साथ साथ आपका एसजीएसटी है, सीजीएसटी है, आईजीएसटी है, यूटीजीएसटी है। इन सभी को हमने फाइनल अकाउंट वाले चैप्टर में टोटल डिस्कशन किया हुआ है। अभी मुझे बस आपको सिर्फ रिमाइंड कराना है जीएसटी के अंदर। तो आइए जीएसटी के पढ़ते हैं। सबसे पहले बोलता है goods and services tax is the comprehensive indirect tax. Comprehensive का मतलब समझे आप, क्यों कह रहा है ये कॉम्प्रिहेंसिव?
क्योंकि कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब होता है बड़ा, तो बहुत सारी टैक्सेस इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं, which replace the indirect taxes जो पहले होते हैं। Goods and service tax was the pass in the parliament March में हुआ, लेकिन अफेक्ट में 1 जुलाई 2017 से आया। कॉम्प्रिहेंसिव मल्टीपल स्टेज टैक्स, हर स्टेज पे टैक्स लगता है, डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स होता है ये, levied on the every value of value and addition. अब देखिए ये कौन सा टैक्स है, डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है, लेकिन आपके एमसीक्यू जब हुआ था ना, वहां पे मैंने आंसर को चेक देखा, वैल्यू एडेड बेस्ड टैक्स बोल रहे थे, तो गलत था। कौन सा टैक्स है, डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है वहां पे आंसर में, बट I don't know क्या दिक्कत है, एमसीक्यू के काफी सारे क्वेश्चंस में कुछ ना कुछ गड़बड़ी थे कुछ क्वेश्चंस में। चलिए कहता है GST has been identify one of the most important tax reform, कहता है पोस्ट इंडिपेंडेंस। इंडिपेंडेंस मतलब आजादी के बाद एक सबसे बड़ा जो चेंजेस आया वो जीएसटी के फॉर्म में आया। ये सिर्फ बोली बोली बात है भाई, ये पहले भी था और अब भी है। GST is the destination based tax. Destination based tax का मतलब क्या है, जब गुड्स आपके पास पहुंचेगा, जिसके पास जाएगा वो टैक्स देगा। अगर मैंने सामान खरीदा है तो मैं टैक्स दूंगा, आपने सामान खरीदा है तो आप टैक्स दोगे। GST submit multiple indirect tax like excise duty, service tax, VAT, इसके बाद एंटरटेनमेंट टैक्स, इन सभी को मिला के जीएसटी बनाया गया। The main aim of the GST to the consolidate the all indirect tax. Main objective ये था कि हम सारे इनडायरेक्ट टैक्स को क्या कर दें, इकट्ठा कर दें, बस थोड़ी थोड़ी जानकारी दे रखी है। What is the nature of GST पूछा गया, इंपॉर्टेंट नहीं है भैया, नेचर नहीं पूछा जाएगा। Explain type of GST under GST act के अंदर, तो कितने टाइप के होते हैं, सेंट्रल सीजीएसटी यानी सेंट्रल एसजीएसटी स्टेट के पास जाता है, और इंटीग्रेटेड गुड्स और आईजीएसटी। इसको समझाने की कोई मुझे ज्यादा जरूरत नहीं है, आपको ऑलरेडी फाइनल अकाउंट वाले चैप्टर में आपने पढ़ा हुआ है ये। एक्सप्लेन द मेन कैरेक्टर, हाँ ये चीजें आपके पूछे जाएंगे, कैरेक्टर्स के क्या है जीएसटी के पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहले ये कॉम्प्रिहेंसिव टैक्स है, अब आपको वर्ड पता चल रहा होगा कॉम्प्रिहेंसिव, इसलिए मैंने बताया था। Tax supply goods and service, ये टैक्स लगता है गुड्स पे भी लग जाता है और सर्विसेज के ऊपर भी लग जाता है। एप्लीकेबिलिटी, अगर बात करें हम इसके कैरेक्टरिस्टिक्स, तो कहता है कि GST is applicable all transaction of the goods and services made for the आपका consideration except the exempted goods. कुछ गुड्स को एग्जेम्प्टेड कर दिया गया है, जैसे आपकी किताबें हैं उसके ऊपर टैक्स नहीं लगता, और दिल्ली यूनिवर्सिटी आपसे फीस के ऊपर भी जीएसटी नहीं लेता, ट्यूशन वाले तो लेते हैं खैर, यूनिवर्सिटी नहीं लेता। खाने पीने की जो बेसिक चीजें उनको एग्जेम्प्ट रखा गया है, तो इसलिए यहाँ पे टैक्स नहीं आएगा। कैस्केडिंग इफेक्ट नहीं होगा, यानी टैक्स के ऊपर टैक्स नहीं लगेगा। कैस्केडिंग इफेक्ट का मतलब ये रहा, टैक्स के ऊपर टैक्स नहीं लगेगा। कंजम्पशन जो यूज करेगा उस पर लगेगा। Collect by the registered payer, और इसको सिर्फ और सिर्फ जीएसटी कौन ले सकता है, मैंने रजिस्ट्रेशन करवा रखा है तभी मैं जीएसटी ले सकता हूं। अगर आपने रजिस्ट्रेशन करवा रखा है तभी आप जीएसटी ले सकते हो, अदरवाइज जीएसटी लेने का आपके पास कोई अधिकार नहीं है।
GST collected is an income but and liability. कहता है भाई जीएसटी हमारा इनकम नहीं होता। अगर मान लो आपसे सौ रुपए का मेरा कोर्स है और आपसे मैंने अठारह रुपए जीएसटी लिया, तो ये मेरी इनकम नहीं है, लाइबिलिटी है, क्योंकि ये अठारह रुपए आपसे कलेक्ट करके मुझे गवर्नमेंट को देना है। जब आप पढ़ोगे ना छठे सेमेस्टर में तो देखना कितने इसमें कुछ प्रोविजन तो ऐसे भी हैं जो कि लोगों को मरवा देगा, ऐसा लगता है। मरवाने का इन द सेंस है, मर्डर नहीं है कि भैया फंस जाता, उधार दे दिया मैंने आपको, उधार दे दिया, आपने जीएसटी नहीं दिया और मेरे पैसे भी मार लिया आपने, फिर भी मुझे जीएसटी सरकार को जमा करना पड़ता है ऐसे सिचुएशन में, ठीक है ना। कहता है explain the objective of C आपका जीएसटी। जीएसटी के क्या क्या ऑब्जेक्टिव है, तो भैया सिंपल और क्लियर ऑब्जेक्टिव था जीएसटी का। और क्या ऑब्जेक्टिव था जीएसटी का समझिए। कहता है कि कॉमन नेशनल मार्केट हो जाए, यानी जो बाहर से इन्वेस्टर आए उनके लिए एक सिंपल टैक्स बन जाए, पहला ऑब्जेक्टिव। सिंपली टैक्स सिस्टम हो जाए हर किसी का, देखो जैसे सर्विस टैक्स है उसकी अलग डेट होगी, एंटरटेनमेंट टैक्स होगी उसकी अलग डेट होगी, हर किसी की अलग डेट होगी। तो मुझे एक सिंपल टैक्स सिस्टम बनाना था, इसलिए यहाँ पे इसे रखा गया। Increase the revenue, revenue increase हो जाए क्योंकि यहाँ टैक्स की चोरी नहीं होगी तो गवर्नमेंट की रेवेन्यू इंक्रीज हो जाए। इंपोज कॉम्पिटिटिवनेस, मतलब इंप्रूव कॉम्पिटिटिवनेस, जब हर कोई जीएसटी लेगा तो कोई सस्ता महँगा नहीं बेचेगा। पहले क्या होता था, बिना टैक्स के लोग सस्ते में बेच देते थे और जो लोग अच्छे से पक्के में काम करते थे वो नहीं कर पाते थे। तो इस हिसाब से अब सब पे ही लगेगा जीएसटी, तो कॉम्पिटिटिव अच्छा हेल्दी होगा। फॉरेन इन्वेस्टमेंट आएगा इस केस के अंदर, आपका इंटर स्टेट बिजनेस अच्छा हो जाएगा, प्रमोट करेगा। रिमूव कर देंगे कास्केडिंग इफेक्ट, मतलब टैक्स के ऊपर टैक्स नहीं लगेगा। कैस्केडिंग इफेक्ट का मतलब यही होता है, जीएसटी पेड सेट ऑफ का ऑप्शन होता है, इनपुट सेट ऑफ, जो कि हमने पहले दो क्लासेस लाइव में जाना, यानी इनपुट सेट ऑफ का जीएसटी का अलग ही फोल्डर बना दूँगा मैं, ठीक है ना। ये है <clears throat> give the instance and input GST can not be set off against output GST. मतलब कहने का मतलब है भैया ये जो है इनपुट जीएसटी जो होता है can not be set off against output. तो किस किस में किस किस चीज में सेट ऑफ हो सकता है, किसमें नहीं। जो कंजम्पशन बेस्ड गुड्स होता है उसमें हम सेट ऑफ नहीं ले सकते हैं। एक बार इसको पढ़ लिया जाए, थोड़ा सा ये इंटरेस्टिंग है तो पढ़ लेते हैं। कहता है जीएसटी पेड ऑन परचेज, ठीक है सर, परचेज करोगे तो दोगे, गुड्स और सर्विस पे दोगे, ठीक है। Input GST not cost of the purchaser, purchaser की ये कॉस्ट ही नहीं है क्योंकि सौ रुपए की चीज है और मैंने अगर दस रुपए का जीएसटी लगा, मैं आपसे एक सौ दस रुपए लूँगा, लेकिन मैंने भी तो ये सौ रुपए की चीज मान लेते हैं नब्बे रुपए में खरीदा था और उसके ऊपर नौ रुपए जीएसटी लगा था, तो पहले मैं नौ रुपए गवर्नमेंट को पेड कर चुका हूँ, दस रुपए आपसे लिए, एक रुपए मुझे फाइनली गवर्नमेंट को पेड करना है। तो इसे बोलते हैं सेट ऑफ का प्रोसेस, जो कि हम देख चुके हैं फाइनल अकाउंट के अंदर। It is an assets and purchaser because of input can be set off, इसे सेट ऑफ किया जा सकता है आउटपुट को, ठीक है। पेमेंट ऑफ हेल्थ इंश्योरेंस, अब कहता है कि भैया however in the some input GST can not be set off, जैसे हेल्थ इंश्योरेंस लोगे तो इसका जीएसटी का नहीं पैसा मिलता, मतलब कि जीएसटी आपने पेमेंट किया है और आपने जीएसटी भी पेड किया है गवर्नमेंट को, लेकिन इसका इनपुट का नहीं मिलता।
ऐसे आपका मेंबरशिप फी हेल्थ क्लब के लिए, फिटनेस के लिए, रिपेयर बिल्डिंग के लिए, फूड बेवरेजेस रेस्टोरेंट में खाते हो उसके लिए, ट्रेवलर बेनिफिट के लिए, तो यानी अल्टीमेटली एंड यूजर्स के लिए इसका बेनिफिट नहीं मिलता, इस बात का ध्यान रखिएगा। What the mean input tax credit, आपको अच्छे से पता है कि इनपुट में से आउटपुट को माइनस करके कर दिया जाता है। How shall the credit input किस तरीके से लिया जाता है उसका इम्प्लीमेशन भी पता है। जैसे यहाँ पे देखो बताया गया है कि भैया आईजीएसटी ना सबसे पहले तो एडजस्ट हो जाएगा आईजीएसटी, फिर बच गया तो सीजीएसटी, फिर बच गया तो एसजीएसटी। लेकिन सीजीएसटी पहले हो जाएगा आईजीएसटी, फिर बच गया तो सीजीएसटी, यानी ये एसजीएसटी से नहीं जाएगा, एसजीएसटी आईजीएसटी से हो जाएगा, फिर बच गया तो एसजीएसटी से, जो कि हम कर चुके हैं ऑलरेडी, वही चीजें बार-बार रिपीट किया हुआ है इन्होंने। इनके क्वेश्चंस करने के तरीके अलग होंगे, आपको जैसे मैंने कराया हुआ है उसी फॉर्मेट में क्वेश्चन करना बड़े आसानी से हो रहे हैं वो क्वेश्चन, ठीक है। Explain the accounting treatment input GST, again आपने पहले करा हुआ है, इनपुट ट्रीटमेंट कैसे करते हैं। अब हम बात करते हैं जर्नल एंट्री का। अगर मैं जर्नल एंट्री की बात करूँ, हाँ जी, सॉरी फॉर डिस्टर्बिंग, आ, मतलब कि कुछ काम आ गया था। तो आउटपुट जीएसटी क्लियर है सर। तो जीएसटी के ऊपर जर्नल एंट्री है, नहीं पूछा जाता एग्जाम में अगेन, फिर भी आप इसको देख लेंगे, इलेवेंथ वाला सारा का सारा पार्ट है, ये जीएसटी था। अब अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट एंड अकाउंटिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर सारे थ्योरी को मैं फटाफट से एक्सप्लेन करता जाऊंगा, आप समझते जाएगी क्विकली, और इसमें लिखना क्या है यही आपने ग्यारहवीं क्लास में देखा है। पहले यहाँ तक सभी बच्चों को क्लियर होना चाहिए, कैसे कैसे पढ़ रहे हो वो सारी चीजें पता होना चाहिए। अब अकाउंटिंग प्रिंसिपल और हम देख लेंगे क्या अजम्पशन, फटाफट से देख लेंगे, बारह तेरह है और जल्दी जल्दी हो जाएगा, बस मेरी, मेरी बातों को समझते जाइएगा। और इसका डिटेल वीडियो भी मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है, आप उसमें से अगर इसमें समझ में ना आए तो डिटेल वीडियो से कर सकते हैं, बाकी पढ़ने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा ही पूछा जाएगा ये। और कौन सा इंपॉर्टेंट है, पूरा का पूरा चैप्टर इंपॉर्टेंट है, मैं लिख भी देता हूं sir, that is important, important chapter लिख दिया मैंने।
सर एग्जाम 9 जैन को है, मैंने अभी तक FA lease inventory NPO cover किया है, तो क्या करूं अब? अब आपको जैसे कि देखा आपने, आप ब्रांच करना जरूरी है, उसके ऑप्शन में ब्रांच ही आ रहा है। अगर आप अभी ज्वाइन हुए हैं तो शायद आपको हो सकता है कि पता ना चला हो, लेकिन पहले से मैंने सारे स्टडी को डिस्कस किया हुआ है। ब्रांच के बाद फिर आपको डिपार्टमेंटल भी करना जरूरी है, क्योंकि डिपार्टमेंटल भी आएगा। आपने कहा इन्वेंट्री कर लिया है, तो जो जो बताया है उसके अकॉर्डिंग आप सारा करके चलिए, ठीक है ना। चलिए <clears throat> आ जाते हैं सर, फटाफट नाम देखेंगे और जल्दी जल्दी एक्सप्लेन करेंगे। अकाउंटिंग, अकाउंटिंग बिजनेस एंटिटी समझिएगा। अकाउंटिंग बिजनेस एंटिटी क्या होता है, इसका दूसरा नाम अकाउंटिंग बिजनेस एंटिटी के साथ सेपरेट लीगल एंटिटी भी बोला जाता है, बिजनेस एंटिटी भी बोला जाता है। अकाउंटिंग बिजनेस एंटिटी होता है कि हम जितने भी ट्रांजैक्शन करते हैं वो बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से करते हैं, ना कि ऑनर के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसलिए जब कभी भी ऑनर बिजनेस के अंदर, जब कभी भी ऑनर बिजनेस के अंदर पैसा लगाता है तो उसको क्या बोला जाता है, कैपिटल बोला जाता है। और बिजनेस इस कैपिटल को कहाँ लिखता है सर, बिजनेस इस कैपिटल को लाइबिलिटी साइड के अंदर शो करता है, क्योंकि ये मानता है कि मैंने ऑनर से पैसे उधार लिए हैं, इसलिए ऑनर अलग होता है और बिजनेस अलग होता है। इसी चीज के बारे में बताया गया है अकाउंटिंग बिजनेस एंटिटी। पढ़ना आपका काम है, मैं सारी चीजें बताया, बताता रहूंगा। तो ऑल ट्रांजैक्शन, जितने भी ट्रांजैक्शन है पॉइंट ऑफ व्यू बिजनेस किया जाएगा, not point of view owner. कुछ लाइंस हैं जो कि गिवन है। सर मनी मेजरमेंट, जितनी भी ट्रांजैक्शंस होंगी, मनी मेजरमेंट क्या होता है पढ़ते भी जाइए। सर मनी मेजरमेंट क्या होता है, जितनी भी ट्रांजैक्शन होती है उन सभी को पैसे के वाले टर्म्स को रिकॉर्ड किया जाता है, बिना पैसे वाले टर्म्स को रिकॉर्ड नहीं किया जाता। तो मुद्दे की बात आती है सर, पैसे वाला तो टर्म समझ में आता है, बिना पैसे वाला टर्म्स कौन सा होता है? तो नॉन पैसे वाला टर्म्स, जैसे कि नॉन कैश आइटम की बात कर रहा हूं मैं, नॉन कैश आइटम जैसे कि कोई एम्प्लॉय बीमार हो गया, सिक हो गया कोई एम्प्लॉय, ठीक है ना, या फिर स्ट्राइक हो गया, फिर या स्ट्राइक हो गया, या कोई एम्प्लॉय बीमार हो गया, किसी में लड़ाई झगड़ा हो गया, इससे हमारा बिजनेस हैम्पर जरूर होता है, लेकिन इसको हम रिकॉर्ड नहीं करते। सिर्फ कौन से ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करते हैं जो कि पैसे में लेन देन होता है, तो यही बोलता है। तो देखोगे money measurement can not mean the only those item fact transaction which we can express only monetary terms are recorded in the books of account, books of account में लिया जाएगा। Event which can not be express in the terms of money do not find place, for example salary paid, ये सारी चीजें रिकॉर्ड किया जाएगा। और अक-, जैसे किसी की फीलिंग हो गई, किसी एम्प्लॉय के साथ कोई दिक्कत हो गई, तो उसको रिकॉर्ड नहीं किया जाएगा। अगला है sir going concern. Going concern क्या होता है कि बिजनेस हमारा कंटिन्यू चलता रहेगा, हम ऐसा मानते हैं। आपने एसेट्स की 10 साल कैसे लाइफ मान ली, एसेट्स के ऊपर डेप्रीशिएशन क्यों लगा रहे हो, long term short term assets कैसे बोल रहे हो, क्योंकि आपने माना है कि बिजनेस कल के दिन रहेगा, लेकिन कोई जानता तो है नहीं, तो हमारा अजम्पशन रहता है कि business long and long future तक चलता रहेगा, इसलिए इसको बोला जाता है गोइंग अजम्पशन। तो इसके अंदर गोइंग अजम्पशन डिटेल वीडियो मैंने अगेन बोल रहा हूं, मैंने करा हुआ है। Dual aspect, sir dual aspect के अंदर डबल एंट्री सिस्टम होता है, एक डेबिट होता है एक क्रेडिट, और दोनों हमेशा इक्वल होता है। कई बार ऐसा भी हो सकता है कि दो चीजें डेबिट हो और एक चीजें क्रेडिट हो जाए, लेकिन अमाउंट दोनों का जोड़ के सिंगल अमाउंट के बराबर होगा। तो ये सिंपल सा है dual aspect. Accounting period concept, normally जिस दिन के लिए हम अकाउंटिंग करें, जिस दिन के लिए हम अकाउंटिंग करें उसे अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट कहा जाता है। जैसे अगर मैं सिंपल सी बात करूं, जो जैसे, आ, सुनार होते हैं, जो कि गोल्ड स्मिथ होते हैं, जो गोल्ड का काम करते हैं, जो दुकान होता है और जो बैंक होता है, ये अपना डेली का मैच करते हैं, डेली स्टॉक, यानी डेली का एक तरीके से फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हैं। तो इसका अकाउंटिंग पीरियड कितना हुआ, एक दिन का। मैं हफ्ते में अपना बैलेंस शीट बनाऊंगा तो अकाउंटिंग पीरियड कितना हुआ, एक हफ्ते का। मैं छह महीने में अपना बैलेंस शीट बनाऊंगा तो अकाउंटिंग पीरियड कितना हुआ, छह महीने का। मैं एक साल में एक बार बनाऊंगा बैलेंस शीट तो अकाउंटिंग पीरियड कितना हुआ, एक साल का। तो अकाउंटिंग पीरियड से मतलब क्या है कि जितने टाइम के आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हैं उसे अकाउंटिंग पीरियड कहा जाता है। जनरली ये अप्रैल से लेके मार्च तक का होता है। कॉस्ट कॉन्सेप्ट और हिस्टोरिकल कॉन्सेप्ट, हम जितनी भी चीजों को रिकॉर्ड करते हैं वो पुरानी कॉस्ट पे रिकॉर्ड करते हैं। जैसे आज बिल्डिंग खरीदा मैंने और 10 साल बाद भी उस बिल्डिंग का कॉस्ट मैं वही बताऊंगा, तो ये हो जाता है हमारा कॉस्ट या हिस्टोरिकल। कॉस्ट का मतलब कॉस्ट जितने का खरीदा, हिस्टोरिकल मतलब पुराने वाले रेट पे हम करते हैं। ये अकाउंटिंग का एक लिमिटेशन भी है। रेवेन्यू रिकॉग्निशन, रेवेन्यू रिकॉग्निशन का मतलब होता है कि आप जब कभी रेवेन्यू को तभी रिकॉर्ड करते हैं जब आप सारी ऑब्लिगेशन भी दे दो। जैसे फॉर एग्जांपल आप मुझे बताना, मैं आपके सामने एक एग्जांपल लेता हूं। जैसे मैंने, मेरी एक दुकान है, ठीक है, समझिएगा, और मेरा एक कस्टमर है, मैंने इसको सेल कर दिया गुड्स, और कस्टमर ने बोला कि भाई साहब, दुकानदार से, मैं थोड़ी देर में आता हूं, आप अपनी दुकान में मेरी ये बुक्स जो आपसे लिया है, पैसे मैं दे के जा रहा हूं, ये बुक्स रख लो। कस्टमर बेचारा चला गया। कहाँ चला गया? कस्टमर चला गया घूमने, और थोड़ी देर बाद जब कस्टमर वापस आया तो उसने क्या पाया, दुकान में लग गई है आग। दुकान में क्या लग गई है, सपोज करो आग लग गई है। जब दुकान में आग लग गई तो इसका बुक भी जल गया। तो क्या ये दुकानदार जो है, ये दुकानदार इसको सेल्स मानेगा? तो जवाब अगर इसने बोल दिया दुकानदार ने कि भाई मैंने तेरे को सामान बेच दिया है, तो कस्टमर क्या कहेगा, भाई तुमने सामान कहाँ बेचा, सामान तो तुम्हारे पास ही था, मेरे पैसे रिटर्न करो या मुझे सामान दो। तो इसने अगर सेल्स को मान लिया है तो ये गलत बात हो गई। तो रेवेन्यू रिकॉग्निशन का मतलब होता है हमें पैसे मिलेगा या नहीं मिलेगा मैटर नहीं करता, लेकिन अगर हमने अपने गुड्स की लाइबिलिटी यानी गुड्स को ट्रांसफर कर दिया उसके हैंड में, तो उस दिन हम सेल को मान लेंगे।
अगर मान लेते हैं कि मैंने आपको आज सेल कर दिया है, सामान गुड्स दे दिया है, आज दे दिया है, पैसे आप 10 दिन बाद दोगे तो आज का सेल्स रिकॉर्ड होगा। मान लो आज आपने पैसे दे दिए हैं लेकिन मैं सामान 10 दिन बाद दूंगा तो 10 दिन बाद रिकॉर्ड किया जाएगा। पैसे मिले या नहीं मिले इससे मैटर नहीं करता, सामान आपके पास पहुंच जाना चाहिए। रेवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन का मतलब यह है कि कब अपना सेल्स मान लोगे। तो यही है हमारा revenue recognition concept. According to this concept the revenue consider as a earn on the when the realize it's realize revenue is generally record when the made service provided। जब सर्विस प्रोवाइड हो जाएगा, सेल इज कंसीडर हो जाएगा। Made point of view when the property and goods process to buyer, buyer के पास लीगली तरीके से लाइबल टू पे बन जाता है, ठीक है ना। ये पढ़ लीजिएगा। एक्रूअल कॉन्सेप्ट, जहां पे हम कैश और क्रेडिट दोनों को लेके चलते हैं उसको क्या बोलते हैं हम, एक्रूअल कॉन्सेप्ट कहते हैं। इसके अंदर पैसे मिले या ना मिले हम अकाउंटिंग को रिकॉर्ड करके चलते हैं, पैसे पेमेंट करें या ना करें अकाउंटिंग को रिकॉर्ड करके चलते हैं। मैचिंग प्रिंसिपल, मैचिंग प्रिंसिपल क्या कहता है हमें? मैचिंग प्रिंसिपल कहता है, मान लेते हैं 2000, आप मुझे कुछ बात बताइएगा, 2010 का मेरा सेल्स है 5000 और 2011 का मेरा एक्सपेंस है 2000, तो मुझे बताइए प्रॉफिट कितना है? कौन बच्चा बताएगा प्रॉफिट कितना है मेरा? कौन बताएगा प्रॉफिट कितना है? कोई बता सकता है प्रॉफिट क्या है? सेल्स 2010 का है और एक्सपेंस 2011 का है। तो रिया ने जवाब दिया 3000, 3000। तो आप सभी ने 3000 जो जवाब दिया वो 100% आपका गलत है, क्योंकि भैया सेल्स तो आपका 2010 का है और खर्चा आपका 2011 का है, तो कैसे माइनस प्लस कर सकते हो? यहां पे प्रॉफिट निकालना पॉसिबल नहीं है। यहां पे अगर आपको 2010 का अगर सेल्स है तो एक्सपेंस भी आपको 2010 का ही चाहिए। यही बताता है मैचिंग प्रिंसिपल कि जिस मह-, साल का सेल हो उसी साल के खर्चे को माइनस करके आप प्रॉफिट एंड लॉस निकालो, ना कि सेल इस साल का खर्चा किसी और साल का। समझे बात आप? तो ऐसे सिचुएशन में ये वाला प्रिंसिपल हमारा आ जाता है, दैट इज कौन सा? मैचिंग प्रिंसिपल। कहता है this concept is based on the accounting period concept. The most important objective of the accounting is to be ascertain the profit of the business periodically. The determine of the profit particular period, period essential of the process matching the revenue recognized during the period and cost to be allocate to the period earned revenue. जिस टाइम का हमारा पैसा कमाया गया है उसी साल के खर्चे से नेट किया जाएगा। It is thus the process matching revenue and आपका एक्सपायर्ड कॉस्ट, आपका रेजिडुअल अमाउंट। इसके मैं कुछ नोट्स भी दे दूंगा, जो सिंपल नोट्स है उसमें से आप लिख सकते हो, इसमें थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है जो कि आप पढ़ लीजिएगा। आपका एविडेंस कॉन्सेप्ट सिंपल पढ़ लीजिएगा। एक है आपका अकाउंटिंग, वेरियस अकाउंटिंग, आपका कन्वेंशन, अकाउंटिंग कन्वेंशन। इसमें से क्या क्या रह जाता है हमारा, कुछ एक पार्ट रह जाता है ना, तो मैं सोच रहा हूं कि एक और क्लास लगाई जाए, उसके बाद आईएफआरएस है, मैं सारी की सारी थ्योरी करा दूंगा। कल भी क्लास लेनी पड़ेगी मुझे, कल मुझे क्लास लेनी पड़ेगी। चलिए एनीवेज, तो हम इसके अंदर कुछ और अजम्पशन और प्रिंसिपल है, मैं पढ़ ही लेता हूँ यार, आज खत्म ही कर लेंगे तो बढ़िया रहेगा ना। कहाँ गए थे, कहाँ पे थे हम, यहीं पे थे, नहीं ऊपर, यहाँ पे थे। चलिए अकाउंटिंग कन्वेंशन क्या होता है, मतलब कि, आ, इसके अंदर फर्स्ट पॉइंट है आपका कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी का मतलब होता है कि आप एक बार कोई भी मेथड सेलेक्ट करिए, फिर उसको अडॉप्ट करिए और साल दर साल वही मेथड लगाइए। उससे आप अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को एक साल से दूसरे साल से कंपेयर कर सकते हैं। जैसे कि स्ट्रेट लाइन मेथड और डब्ल्यूडीवी मेथड। अगर आपने अपने बिजनेस में एक साल स्ट्रेट लाइन मेथड लगाया और एक साल डब्ल्यूडीवी मेथड लगाया तो आप अच्छे से जानते हो दोनों साल के प्रॉफिट अलग-अलग आएंगे और अलग-अलग आने का मतलब डेप्रीशिएशन की वजह से अलग-अलग आ रहा होगा, तो कंपैरिजन करना पॉसिबल नहीं होगा। इसलिए ये कहता है कि आप बिल्कुल आजाद हो अपने मेथड को सेलेक्ट करने के लिए, लेकिन इसमें आपका नुकसान है। आप हमेशा से क्या करिए, पहले सेलेक्ट करिए, फिर अडॉप्ट करिए, फिर आगे टू भी कंटिन्यू आपको करना है। उसी मेथड को कंसिस्टेंटली चलाइए ताकि आप अपने एक मीनिंगफुल कंपैरेटिवली फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना पाओ। तो ये क-, इसका था फुल डिस्क्लोजर। आपके बिजनेस के अंदर जो भी सिग्निफिकेंट इंफॉर्मेशन है वो बैलेंस शीट के नीचे आपको डिस्क्लोज करना है। इस कॉन्सेप्ट को बोला जाता है फुल डिस्क्लोजर। जो मोटी बातें हैं, सिग्निफिकेंट इंफॉर्मेशन है और चाहे नॉन सिग्निफिकेंट है उसको भी आप डिस्क्लोज करिए। क्या कहता है ये फुल डिस्क्लोजर। इसके बाद इसी के साथ आ जाता है हमारा मटेरियल, एक मटेरियल भी है ना, मटेरियलिटी। मटेरियलिटी क्या कहता है, सिर्फ मेन चीजों को आप डिस्क्लोज करिए। अब सर मटेरियलिटी क्या होता है, मटेरियलिटी क्या होता है ये समझिएगा। जैसे मान लीजिए मेरे बिजनेस का आ, अगर मान लेते हैं कि मैं साल के 2 लाख रुपए कमाता हूं, साल के कितने कमाता हूं, 2 लाख। अगर मेरा 50,000 रुपए का लॉस हो जाए तो मेरे लिए बड़ा झटके वाली बात होगी, एक तरीके से बड़े एक टेंशन वाली बात होगी कि यार मेरे 2 लाख में से 50,000 रुपए कहाँ गिर गए, कहाँ खो गए, मैं बहुत टेंशन होगी। तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, यानी मेरे लिए मटीरियल बात है। सेम अगर मैं बात करूं रिलायंस कंपनी के लिए, तो रिलायंस कंपनी के लिए 50,000 रुपए एक बहुत मामूली बात है, तो उसके लिए ये चीजें मटीरियल नहीं है।
तो जिस बिजनेसमैन के उस ट्रांजैक्शन की वजह से इंपैक्ट पड़ता है उसे बोलते हैं मटेरियल, और जिस बिजनेस पे सेम ट्रांजैक्शन पे के लिए इंपैक्ट नहीं पड़ता इमटीरियल। फुल डिस्क्लोजर बोलता है मटेरियल बातों को दिखाइए और चाहे इमटीरियल, लेकिन मटेरियलिटी प्रिंसिपल बोलता है सिर्फ मटेरियल बातों को दिखाइए। एक तरीके से फुल डिस्क्लोजर का ये क्या है हमारा, एक तरीके से देखा जाए तो एक्सेप्शन माना जाता है। बहुत डिटेल में पढ़ना है इसको, अच्छे डिटेल में पढ़ना है। थ्योरी आप देख सकते हो लेकिन टाइम नहीं है, आप ओवरव्यू जरूर इसे पढ़ेंगे, समझ में आ जाएगा क्योंकि एग्जैक्टली ग्यारहवीं वाला है। प्रूडेंस प्रिंसिपल या कंजर्वेटिव कहा गया कि जैसे कि हम फ्यूचर में जो भी हमारे नुकसान हो सकते हैं, फ्यूचर में जो भी हमारे लॉसेस हो सकते हैं, उस लॉसेस को आप आज ही रिकॉर्ड कर लीजिए और फ्यूचर में जो भी आपके प्रॉफिट्स हो सकते हैं उसको मत रिकॉर्ड करिए, जब होगा तब कर लेंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि फ्यूचर में अगर आपको लॉस होगा और अगर आज रिकॉर्ड नहीं करेंगे, एकदम से लॉस हो गया तो आपका बिजनेस बंद भी किया जा सकता है। तो यही बोलता है हमारा प्रूडेंस। इसी का एक एग्जाम्पल है provision for debtor, provision for depreciation, सिर्फ इस प्रिंसिपल की वजह से हम बनाते हैं। प्रिंसिपल खत्म हो जाता है। इसके बाद एक्सप्लेन द आपका relevance of the disclosure principle, ये आप पढ़ लीजिएगा, लेस इंपॉर्टेंट, ज्यादा नहीं है। ट्रू एंड फॉल्स के स्टेजेस हैं, ये जरूर पढ़िएगा, इसमें से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये चैप्टर हमारा खत्म हो जाता है। इसके बाद हम अगली क्लास के अंदर, जो मैं कल सुबह जैसे भी लाइव होगा, अप्रोक्सीमेटली अगर मैं बात करूं तो 11 बजे के आसपास मैं लाइव आऊंगा, तो 11 बजे, 11 या 12 बजे के अराउंड रखूंगा लाइव क्लास। उसमें मैं ये आपका आईएफआरएस पूरा कंप्लीट करा दूंगा। हालांकि 11वीं वाला है, फटाफट जो मुझे थोड़ा ठहर के धीरे धीरे पढ़ाना है, ए एस टू पढ़ा दूंगा, ठीक है। ए एस टू के बाद मेरा जो काम मेनली स्टार्ट होता है, कुछ बच्चे बोल रहे थे सर वो यूनिट वगैरह कैसे आए, वो क्वेश्चंस भी करने हैं। इसके बाद मेरा काम स्टार्ट होगा A S four, event occurring after balance sheet date. इसको बिल्कुल स्लो स्लो चलेंगे। क्वेश्चन देखा आपने, दो बार पूछा गया है। इसके बाद हमारा ए एस नाइन आएगा, that is revenue recognition, fast fast हो जाएगा जल्दी जल्दी। ये आ गया A S nine. A S five आएगा पहले, prior period accounting, extra ordinary item. तो सर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम क्या होता है, नहीं होता, इन सभी चीज पे तो सभी ए एस को हम धीरे धीरे डिस्कस करेंगे। और मोस्ट प्रोबेबली देखो मंडे पेपर है, मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट थ्योरी बता रहा हूँ, इन्हीं में से थ्योरी पूछे जाएंगे। आपको एक्स्ट्रा एफर्ट बिल्कुल भी नहीं लगाना कि आप सोचो यार ये करना है वो करना है, ये भी पढ़ना है वो भी पढ़ना है, कोई फायदा उसका नहीं है। और बाकी कुछ बच्चों का ट्यूसडे को पेपर है, तो मंडे वाले बच्चों से थोड़ा हिंट आपको, ट्यूसडे वाले बच्चे तो खुश होंगे यार मेरे को पेपर देखने को मिलेगा। मंडे वाले बच्चे थोड़े से डिप्रेस्ड हो सकते हैं, उसके लिए क्वेश्चन पेपर है। लास्ट ईयर का जो क्वेश्चन पेपर आया हुआ था वो मैं अपने एप्लीकेशन में फ्री स्टडी मटेरियल, अ, होता है एक साइड में कहाँ होता है उसके अंदर मैं डाल दूंगा, आप जाके देख के और फिर आप कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है। उसमें टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। तो होपफुली आप सारे प्रैक्टिकल की तैयारी करिए, अच्छे से करिए। अभी भी कुछ बच्चे जो है ना कंफ्यूज हैं, तो उनके लिए मैं थोड़ा सा स्टडी प्लान बता देता हूँ कि कैसे बना है।